कन्या विवाह योजना के अंतरगत 90 जोडे दामपत्य बंधन में बंधे MLB स्कूल मैदान में आयोजित सामोहिक विवाह में शामिल जोडों के चहरों पर खुशी साफ नजर आई और उन्होंने ऐसे आयोजनों के जरिये दहिस जैसी कुपरिथा को मिटाने के लिए शासन का आभार विक्त किया अक्षय त्रतिया के शुब मौके पर मुख्यमंत्री सामोहिक कन्या विवाह योजना के तहट 90 जोडों को विवाह बंधन में बंधा गया MLB स्कूल के सामने स्थित मैदान में आयोजित कारिकरम में नदर निगम इवंप्रशासनिक अधिकारियों के साथ ही जन प्रतिनिदी भी शामिल हुए जिसमें सांसर्द राकेश सिंग माप और जगट बहादूर सिंग अन्नू कैन पिधायक अशोक रोहानी सहित अन्नी जन प्रतिनिदी शामिल रहे और सभी ने न प्रिवाहित जोडों के सुख़द दामपत्य जीवन की कामना करते हुए उन्हें आशिरवाद प्रदान किया मुख्मंदरी कन्या विवाय योजना के अंतरकता जबलपुर में नगर रिगम के द्वारा आयोजित इस सामोहिक विवाह में लगभग 90 जोड़े रहिश्टर हुए हैं और बहुत खुशी की बात है यह सब जितने भी जोड़े हैं बहुत खुशी से आज यहां पर उनकी कि एकदम परफेक्ट है जोड़े हमारे गोग पंड़ित महा सभाकर macam के बहुत अच्छे से उनौने के साथ विवाह कर सकते हैं और ऐसा ही हुआ बहुत शांदार आज ये विवाह का कारिकरम जबलपूर शहर में संपन हुआ प्रारम मानी मुख्यमंति शिवरास्चिन चोहांजी ने किया है मैं सभी जो अपना नया विवाहित जीवन प्रारम कर रहे हैं वन जोड़ों को बहुत-बहुत बदायों शुबकामना देता हूं प्रभूकी और नर्वदा महियप की इन पर असीम करपा बनी रहे क्योंकि नि सिवरास्चिन का सुक्रिया कर रहे हैं कि इतना सुन्दर डेकुरेशन है और सब कुछ बहुत अच्छा है यहां पर यह नगर निगम दारव करते फॉर्म भरे जा रहे थे और इंतजार कर रहे थे हम लोग को फॉर्म पैसे भर गया था पर थोड़ी इंतजार करना पड़ा हम लोग को पर बहुत अच्छा है और जो मुश्किले थी घर में तो उससे भी कहते आराम मिला है कि हम लोग को वो सिवरास्चिन वो मामा थोड़ी वो कर रहे हैं सपोर्ट कर रहे हैं विवाह बंदन में बंदे न विवाहित जोडों के चहरों पर भी खुशी साफ नजर आ किया और साथ ही विवाह की विवस्थाओं की भी सराहना की अधिहासिक संग्राम सागर तालाब के सौंदरी करण का कारे लगभग पूरा हो गया है और 26 अपरेल को तालाब का लोकारबन किया जाएगा इसके पूर्व सांसत राकिर सिंग ने नगर निगमायुक्त एवं कले पूर्ण कर इसका लोकारपन आगामी 26 अपरेल को किया जाएगा सांसत राकिर सिंग ने संग्राम सागर के निरीक्षन के दौरान निगमायुक्त को निर्देश दिये हैं सांसत ने इस दौरान मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि जबलपुर के 52 तलयों में से एक संग्रा वहाम सागर ने बनवाया था और वो इस्थल चारो ओर फाहर्यों से घिरियो हुने के कारण अत्यंठ रमनिएस्थल इसी के मद्य नजर इसे परियाटन के मेगा सर्किट में शामिल कराए गया था और परियाटक इस्थल के रूप में विक्सित बनाई गई परियोजना के अनुरू, केंद्र सरकार के परियटन मंत्राले द्वारा एक करोड बावन लाख रुपे की राशी मेगा सरकृत में सुविक्रत कराई गई थी, जिसमें से एक करोड बाइस लाग की लागत से कारे संपन कराई गए हैं। सांसदनी संगराम सागर के निरीक्षन के दौरान अधिकारियों से कहा कि शेशकारिय शेगर कराकर 26 अप्रेल को लोकारपन के साथ ही इसे परियटकों के लिए खोल दिया जाए भगवान परशुराम ने मानव जीवन को जो संदेश दिया है उसमें शास्त्र के साथ शास्त्र की उपयोगिता को भी बताया है उनके सारस्वत दर्शन में समरस्ता प्रासांगीक है ये बात समरस्ता सेवा संगठन के द्वारा अगरसेन मंडपम में भगवान परशुराम के प्राकाटे उत्साओं के मौके पर आयोजित विचार गोश्टी के दौरान प्रमुख वक्ताओं द्वारा व्यक्त किये गए इ बॉक्टर सुरेश वर्मा ने कहा शस्त्र और शास्त्र का ग्यान इंसान को बलवान बनाते हैं साथी अपने धर्म की रक्षा कैसे करना है ये भगवान परशुराम ने सिखाया है वहीं अन्य वक्ता अस्मिता शैली ने कहा सामाजिक समरस्ता वर्तमान समय में अध्यंत समाज के लिए दिया था और वो हमारे देश की मूल भामना भी गही है इसके अलावा समरस्ता सेवा संगडन के अध्यक्ष संदीब जैन ने कहा आज हम सब के आराद्य श्री हरी के छटवे अफ़तार भगवान परशुराम के प्राकाट्योंत्सों के आउसर पर आयोजित का अध्यक्ता सेवा संगठन के द्वारा भगवान परशुराम ली के प्राकाट उस्व क्लाउपस आप विचार गोश्टियों सम्मान समारों को आउजिन किया गया है जैसा आप सभी को विजित भी है कि समरस्ता सेवा संगठन का मुख भूब सब सब को जाने हो सब सब को माने है इसलिए भारती सनातन दर्सन में जिन महापुरसों ने जिन संतों ने जिन आराध्यों ने समाज को अपना दर्सन दिया है अपना मार दर्सन दिया है ऐसे सभी महापुरस्ता की जैंती पर्व को हम सभी लोग मिलकर मनाएं और हम सभी सब को जाने सबको मानों एक साथ एक सवर भारत माता की जय भूले सब लोग इसलिए ऐसे समरस्ता सिवर संग्रण के द्वारा बर्स वर में कारिक्रम में बड़ी संग्या में लोग मौजूद रहे श्री हरी विश्णू के छट में आवतार भगवान परशुराम के जन्मोत्सव पर प्रगतिशील ब्राम्वन महासभादवारा गढ़ा गौतम जी की मडिया से विशाल वाहनरैली निकाली गई जिसमें बड़ी संग्या में वेपरबंदू शामिल हुए भगवान विश्णू के छट में अवतार परशुराम जी के अवतरण दिवस के मौके पर निकाली गई वाहनरैली शहर के प्रमुक मारगों से होते हुए बड़ा फ़ारा मालविये चौक होकर दमोनाका में समाप्त हुए जिसमें बड़ी संख्या में वेपरबंदू शामिल रहे आयूजगो ने बताये कि प्राम्हंट समाज को संगधित करने के लिए भी इस रैली के माध्यम से संदेश दिया गया मद्द प्रदेश प्रक्दिसील गरामण महासाभा के लिए अब्द बाहन रैली संगत मुठन मंदिर बोतंगी की मढ़िया से प्रारम हुई इसमें हजारों की संख्या में विप्रदन इवं संबस्त हिंदू समदाए भगवान परसुराम के जैकार के साथ उनके नारों के साथ वाहन रैली में सामिल हुआ ये वाहन रैली गढ़ा, रानी ताल और बड़ा फारा माती चौक, दमो नाका में समाप कुए एक विसल वाहन रैली कायोजन किया गया है आज में सहर के नहीं बलके पूरे ग्राम प्रिश्यतन वहीं यहां पर आयो हमाई और नाके अब ग्रामन समदाए के बलके अजवरनों के लोग यहां पर वाहने वाली है प्रामन समाज विप्रकुल परिशत रगतशी ब्रामन माती है समाजिक सम्रस्ता का संदेश लेकर इस विशाल वहान रैली को निकाल रहा है बग्वान पर शुरामने अना चार को मिटाकर पापा चार को मिटाकर सदाचार की स्थापना करी ती उसी संगल्प को लेकर समूचा वे परकुल बग्वान पर शुरामनी की जहती मना रहा है जह धन धान्य और सम्रद्धी की देवी मा अनपूर्णा का जन्मोत्सव निवाल गंजी इस्थित अनपूर्णा मंदिर में धूमधाम के साथ मनाया गया इस मौके पर महा आर्थी एवं बधावा कारिक्रम का आयूजन कर प्रसाद वितरण किया गया धन धान्य की देवी मा अनपूर्णा का जन्मोत्सव निवाल गंजी इस्थित अनपूर्णा मंदिर में धूमधाम के साथ मनाया गया अनपूर्णा का पूजन कर महिलाएं परमपरा नुसार बधावा भी लेकर आई और इसमें बड़ी संख्या में छेत्रिय जन्म शामिल आज अक्षे चतिया के दिन मा अनपूर्णा का जन्मोत्सव यहां अनपूर्णा मंदिर निवाल गंजी में मनाया गया जिसमें बक्त जन्म द्वारा सोबेसे बेसेश पूजन अर्चन किया गया पूजन अर्चन के उखरान साम को मैलांग द्वारा बधावा का कार्गम आउजित किया जिसमें खेसरवानी परिवार की ओर से बधावा लेकर उनलोग आए और महा आर्थिक की गई इसके साथ ही पर यहां पर विसाल रूप से भंडारा कायोजन किया गया जो कि निरंता चल रहा है और सभी पर माता अंद्वुना की किरपा वनी रहे यही सबसे काम ला करता हूं माता रानी का आज हम लोगों ने बड़े भवे रूप से जन्मुसा मनाया है आक्षे तरतिया को माता रानी का नम्रत जन्मुसा पड़ता है आज हमें अरे सभी वक्तों ने माता की खूब धूम नाम से बधावा निकाला वहीं इस मौके पर महा आर्थी के साथ ही भंडारे का भी आयोजन किया गया अक्षय फल देने वाले पर्व अक्षय त्रतिया पर्व मंदिरों एवं घरों में विधी विधान के साथ पूजन किया गया इस दौरान मिट्टी से निर्मित गुड़े गुड़ियों का विवाह भी संपन हुआ अक्षे त्रतिया का पर्व संसकार धानी में परंपरा नुसार मनाये गया इस मौके पर घरों और मंदिरों में विधिवत पूजन अर्चन किया गया खास बात ये है कि इस दिन मिट्टी से निर्मित गुड़े गुड़ियों का विवाह कराने की परंपरा है जिसका महिलाओं द्वारा निर्वाहन किया गया और गुड़े गुड़ियों का विवाह रचाया गया अक्षे तिदिया के पावन पर पर हम लोग इदर पूज़ा करने आये साथ में गुड़े गुड़ियों को लेक के आये साधी करने के लिए अच्छे तिदिया के पावन पर हमने गुड़े गुड़ियों का विवा कराया है बच्चों के साथ आके और यहां पकवान चड़ाए हैं भगवान को भोग लगाया है आज अक्छे तिदिया है आज के दिन हम लोग गुड़े गुड़ियों की शादी करते हैं और आज की दिन का महत्वई यह कहा जाता है कि आज की दिन बिना मुहरत के शादी होती है ऐसा किया जाता है कि दिन रात बराबर इसमें कोई मुहरत नहीं देखा जाता है गुरंदी गलगला इस्थित पंचकोशी मंदिर में भी महिलाओं द्वारा पूजन अर्चन किया गया विजन केर आई हॉस्पिटल में शुकरवार को मोतिया बिन के ऑपरेशन के दोरान गढ़ा पुर्वा निवासी फागुलाल की हालत बिगड़ने और बाद में महाकोशल हॉस्पिटल में उसकी मौत हो जाने के मामले में लाटगंज पुलिस ने मर्ग कायम कर जाच शुरू कर दी है पुलिस ने शव को पोस्ट मॉर्टम के लिए भीजा है और उन्हें अब पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट का इंतजार है सीएसपी प्रभाज शुकला के अनुसार पुर्वा निवासी फागुलाल मोतिया बिन का ऑपरेशन कराने के लिए विजन केर आई हॉस्पिटल किया था जहां ऑपरेशन टेविल पर ही उसकी तबियत बिगड़ देए और उनको महाकोश्वल हस्पतार लाया गया लेकिन उनकी मौत हो गई और इस मामले में परेशनों ने शिकायद दी है कर रात में महाकोश्वल हस्पिटल से सुचना प्राप्त हुई थी कि एक विक्ति जिसका नाव फागू पडेल था उसे विजना आई केर में आँकों के आपरेशन के लिए बहती कराया गया था पुलिस का कहना है कि पोस्ट मौटम रिपोर्ट के बाद ही मौत की सही वजय का पता चल सकेगा नशीले इंजेक्शन बेचने के लिए घूम रहे एक आरूपी को कोतवाली पुलिस ने छोटी देवन से गिरफ़तार किया है पुलिस के अनुसार पुर्व में भी आरूपी एवं उसकी पतनी नशीले इंजेक्शन बेचने के मामले में पकड़े जा चुके हैं चोटी देवन के पास फेरी लगाकर नशीले इंजेक्शन बेच रहे संतोश उर्फ डॉन को कोतवाली पुलिस ने गिरफ़तार किया उसके कबजे से चार नशीले इंजेक्शन और सीरेंज बरामत की गई है पुलिस के मताबिक संतोश और उसकी पतनी पूर्व में भी नशे के इंजेक्शन बेचने के मामले में पकड़े जा चुके हैं के पास मक्विर सुचना के आधार पर इसको पकड़ा गया है जिसके पास नशे के इंजेक्शन पेंडरमाइन मिलेट और लीजेसिक तदा डिस्पोजल सीरेंज ये इसके पास में पाए गया हैं और जिसका ये विक्राय कर रहा था पूर में भी इसकी पत्नी प्रिया जारिया को नशे के इंजेक्शन बेची जाने के मामले में ग्रफतार किया चुका है जो बरतमान में अभी केंदर जीय जवलपूर ने रुद है इसमें पूर में अपराद को मांग एक्सट तालिस अबलिक दोजार तईस पंजवित किया पूलिस द्वारा आरूपी के विरुद्ध कारवाई कर उसे न्यायले में पेश किया गया है ख़बरों का ये करम लगातार जारी है आप देखते रहिए बी टीवी नियू